सर, हमारी कंपनी का नाम है ASCLEPIUS वेलनेस प्राइवेट लिमिटेड। हमारी कंपनी लगभग पिछले पाँच सालों से काम कर रही है और पाँच सालों से ज़्यादा जब हमें काम करते हुए हो गया है तो सबसे बड़ी बात यह है कि हमारी कंपनी का टर्नओवर प्रोडक्ट बेस के अंदर आज की डेट में इस साल जो फाइनेंशियल ईयर है 2019-20, इस फाइनेंशियल ईयर में हमारी कंपनी का टर्नओवर 250 करोड़ को क्रॉस कर रहा है सर। 250 करोड़, ये बहुत बड़ी बात है आज की डेट में। आज हमारी कंपनी बहुत बड़े लेवल पे ग्रोथ कर रही है। आज हमारी कंपनी में सात लाख लोग ज्वाइन कर चुके हैं सर, सात लाख। इतने लोगों की टीम इस कंपनी के अंदर बन चुकी है। कंपनी का प्रोफाइल बहुत बड़ा है, कंपनी का बैकग्राउंड बहुत बड़ा है। आगे चलते हैं सर। ये हमारी कंपनी के director mister Sanjeev Kumar sir, army से रिटायर्ड है, बहुत ही मजबूत, बहुत ही डिसिप्लिन, बहुत जबरदस्त मार्केट के अंदर सर इनसे बड़ा किंग नहीं है आज की डेट के अंदर। आज ये कंपनी अगर 250 करोड़ के टर्नओवर को टच कर रही है तो उसका सबसे बड़ा श्रेय जाता है हमारे सीईओ एंड एमडी को, मिस्टर संजीव कुमार सर को। ये हमारे कंपनी के फाउंडर हैं, इनकी वजह से आज कंपनी फाउंड हुई है, इनकी वजह से आज कंपनी चल रही है, इनकी वजह से आज ये कंपनी मजबूत है। लीगल डॉक्यूमेंट्स, ये हमारी कंपनी कुछ लीगल डॉक्यूमेंट्स है सर। किसी भी कंपनी को आप जानते हैं कि चलाने के लिए भारत सरकार के द्वारा भी और बहुत सारी प्राइवेट और गवर्नमेंट की जो भी संस्थाएं हैं, किसी भी कंपनी को चलाने के लिए हमारे पास कुछ डॉक्यूमेंट्स होना जरूरी है, लीगल डॉक्यूमेंट्स। वो सारे डॉक्यूमेंट्स आज हमारे पास है सर। कुछ बातें मुझे आपसे करनी है, थोड़ा ध्यान से समझिएगा। वो बातें क्या हैं? आज मैं आपसे बातें करूंगा कि सर आज हमारे जीवन में क्या चीजें जरूरी हैं, क्या चीजें जरूरी नहीं है, क्या हमें खाना चाहिए, क्या हमें नहीं खाना चाहिए। तो आज हम इसके ऊपर डिस्कस करेंगे। थोड़ी सी बातें सुनूंगा, थोड़ा ध्यान दीजिएगा sir. Living long dying short, इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब है कि क्योंकि अर्लियर लिखा हुआ, अर्लियर का मतलब है पहले, क्योंकि ऊपर लिखा है life few decades back and today, यानी कि कुछ दशकों साल पहले, दशक का मतलब दस साल, तो कुछ दशकों साल पहले यानी कि 40-50 साल पहले की मैं बात करूंगा आपसे। आज से 40-50 साल पहले एक छोटा बच्चा जब पैदा होता था तो आप इस बात को यकीन मानिएगा, आप शायद इस बात को एग्री करेंगे, मानेंगे कि पहले के जमाने में बच्चों की जो डिलीवरी होती थी वो नर्सिंग होम या हॉस्पिटल की बजाय घर पे ज्यादा होती थी। आप इस बात को मानेंगे सर? आपने बात शायद देखी होगी, सुनी होगी कि आज से 50 साल पहले कोई बच्चे होते थे तो 100 में से 80 बच्चे, 90 बच्चे हॉस्पिटल्स में नहीं होते थे, घरों में होते थे। एक दाई माँ होती थी, कुछ एक्सपर्ट लेडीज होती थी और वो हेल्प करती थी और बच्चे घर में ही हो जाया करते थे और बड़े तंदुरुस्त होते थे। तो होता क्या था, छोटा बच्चा होता था, घर में ही होता था, शुद्ध खाना होता था, लोग योगा करते थे, योगासन करते थे, शुद्ध हवा होती थी, सब कुछ होता था, खाना पीना बहुत ज्यादा शुद्ध होता था। तो होता क्या था सर, बीमारियां बहुत कम थी, बीमारियां उस हिसाब से लगती नहीं थी। तो पहले के जमाने में एक आम इंसान 100 साल, 90 साल, 95 साल, 105 साल, 110 साल, 115 साल तक भी जीता था। आज आप इस बात को यकीन मानिएगा, आज आपको 80 साल के बुजुर्ग को भी देखना बड़ा मुश्किल होता है। आज बहुत कम लोग हैं जो 80 साल तक, 85 साल तक भी जी पा रहे हैं। आज एवरेज जो उम्र रह गई है वो मात्र पैंसठ सत्तर साल रह गई है। आप थोड़ा सा आगे चलते हैं, ये वो पहले का जमाना सर, ये आज का टाइम है सर। आज के टाइम में क्या है, आप इस बात को देखना, छोटा बच्चा बर्गर खा रहा है और ये सच्चाई है सर हमारे घर की। आज छोटे छोटे बच्चे चाय पी रहे हैं, छोटे छोटे बच्चे बर्गर खा रहे हैं, छोटे छोटे बच्चे चाउमीन खा रहे हैं, छोटे छोटे बच्चे मोमोज खा रहे हैं, छोटे छोटे बच्चे समोसा ब्रेड खा रहे हैं, छोटे छोटे बच्चे मैगी खा रहे हैं।
ये सारी चीज़ें पहले नहीं होती थी सुशील सर, आप इस बात को मानेंगे मेरी बात को। सर तो छोटे छोटे बच्चों को आज आप देखेंगे, हम चाय पी रहे हैं, थोड़ी सी चाय उसको भी डाल के दे दी। हम खुद ही आदत लगा रहे हैं। आज मज़बूत चीज़ें नहीं खिलाई जा रही हैं, आज अच्छी चीज़ें नहीं खिलाई जा रही हैं, आज मिलावट वाली चीज़ें खिलाई जा रही हैं, आज फास्ट फ़ूड बच्चों को शुरू से आदत डाली जा रही है।
हम्म।
अगर हम चाउमीन खा रहे हैं तो छोटी सी चाउमीन उसके हाथ में पकड़ा जाते हैं, वो खाता रहता है उस चाउमीन को। ऐसा होता ही नहीं होता सर।
Yes sir.
आगे चलते हैं। आप देखेंगे पिज्जा वीज़ा सब लोग खाने लग गए हैं। अच्छा आप इस बात को देखिएगा, ये क्या है, यहाँ पर बीपी टेस्ट हो रहा है। आप नोटिस करना सर, आज हर दूसरे तीसरे दिन, आज हर हफ़्ते या तो बीपी अप डाउन हो रहा है, या शुगर का प्रॉब्लम हो गया, या इंसान जो दवाइयों का हो चुका है।
हम्म।
बार बार कभी ग्लूकोज चढ़ रहा है, कभी एडमिट हो रहा है इंसान। ये आज हो क्यों रहा है, इस बात को समझिएगा। ये आज इसलिए हो रहा है क्योंकि हमें ये सब खाना चाहिए था, लेकिन हम ये सब खा रहे हैं।
हम्म।
हमें क्या खाना चाहिए सर? विटामिन्स हो, जिसमें ट्रेस एलिमेंट्स हो, जिसमें कार्बोहाइड्रेट्स हो, जिसमें मिनरल्स हो, जिसमें फाइबर्स हो, जिसमें प्रोटीन्स हो, जिसमें ये सारी चीजें हो सर, हमें ये सब खाना चाहिए। लेकिन क्या ये सब खा रहे हैं ज्यादातर? हम ये नहीं खाते सर। हम ज्यादातर क्या खा रहे हैं? ये सब खाते हैं, जिसमें रिफाइंड प्रोडक्ट। अच्छा, आप खाना किसमें बनाते हैं सुशील सर?
हम्म। रिफाइंड।
रिफाइंड। आपको बता दूँ सर, रिफाइंड बड़ी खतरनाक चीज है। इसका बनाने का जो प्रोसेस होता है वो इतना खतरनाक है क्योंकि ये सबसे ज्यादा लास्ट का वेस्टेज होता है जिसे रिफाइंड बना के बेच दिया जाता है। मेरी सलाह है आपको, कोशिश करिएगा कि सरसों के तेल के अंदर खाना बनाएं, कोशिश करिएगा कि घी के अंदर खाना बनाएं, बट कोशिश करिए सर रिफाइंड आज के बाद छोड़ दे। मेरी सलाह है आपको, ये चीजें आपकी हेल्थ के लिए, आपके बच्चों की हेल्थ के लिए, आपके परिवार की हेल्थ के लिए अच्छे नहीं है। तो ये सब कुछ सर हमें ध्यान से देना है। Boil down, animal food, vegetable, fruit, salt, sugar, cholesterol होता है, कैफीन है, अल्कोहल है, मेडिकेशन है, ये सारी की सारी एक प्रॉब्लम है इन चीजों में जो हम खा रहे हैं।
हम्म।
अच्छा, एक चीज और बताता हूँ, आप इस बात को देखिए, यहाँ पर एक इंजेक्शन बना हुआ है। आप इस बात को देखना, ज्यादातर जमींदार अब कुछ काम करने लगे हैं सर।
हम्म।
रात को लौकी इतनी सी होती है, इंजेक्शन लगाते लौकी इतनी बड़ी हो जाती है। सही कह रहा हूं मैं?
Yes sir.
आज सब्जियां, फल, सब कुछ मिलावटी है। तो आज ये सब कुछ मिलावटी है सर। आज आपका बच्चा या आप या हम या आप हमारे बुजुर्ग कुछ भी खा रहे हैं, कुछ भी पी रहे हैं, हम बोलते हैं ना फ्रूट का जूस पियो, उसमें भी कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ केमिकल से मिला।
हम्म।
आज समझ नहीं आता क्या खाएं क्या ना खाएं सर। आज बहुत चीजों में मिलावट आ गई है।
Yes sir.
आगे चलते हैं। अच्छा, आपके घर में खाना वाना बनता होगा सर, तो या तो कढ़ाई में या कुकर में बनता होगा, लेकिन आप नोटिस करिए पहले खाना कहाँ बनता था?
हम्म। चूल्हे में।
चूल्हे पे और ओपन जगह पे। जब पहले खाना हमारे गांव के अंदर रहते थे तो ऐसी खाना बनता था, आज भी बनता है उसका।
हम्म।
अब जब खाना चूल्हे पे बनता है तो होता है क्या सर, बहुत धीरे धीरे टाइम लगता है उसको बनने में। और आप इस बात को नोटिस करिएगा कि जब भी कुकर में आप खाना बनाते हैं तो कुकर का बना हुआ खाना कभी भी पका हुआ नहीं होता, गला हुआ होता है। कुकर खाने को पकाता नहीं है, गलाता है। और इसी की वजह से आज आप इस बात को समझना, हिंदुस्तान के अंदर आज से सौ, दो सौ, तीन सौ साल पहले जो लोग पैदा होते थे उनकी हाइट जाती थी आठ आठ नौ नौ फुट तक बड़े होने के बाद। लेकिन आज एवरेज हाइट क्या है सर?
पाँच फुट, साढ़े पाँच फुट, पौने छः फुट, इससे ज़्यादा ज़्यादातर लोग आपको दिखेंगे नहीं। बहुत ही कम लोग हैं जो छः फुट को टच कर पा रहे हैं, बहुत ही कम लोग हैं जो छः फुट को क्रॉस कर पा रहे हैं। खाना हमारा ऐसा हो चुका है। आज हम स्टोरेज में रखते हैं सर। आज लोगों की हाइट कम हो गई है, लोगों के अंदर हार्मोन्स नहीं है, लोगों की हेल्थ नहीं बढ़ रही है, लोगों का मोटापा बढ़ता जा रहा है, फैट कम नहीं हो रहा है। तो ये सारी की सारी प्रॉब्लम क्या है? हमारे खाने पीने की वजह से। ठीक है सर, आगे चलते हैं। ये कुछ पुरानी बीमारियाँ हैं सुशील सर, जैसे malaria, diphtheria, small pox plus, chicken pox, cholera, tuberculosis, whooping cough. ठीक है, ये कुछ वो बीमारियाँ हैं जो आज के जमाने में नहीं दिखती, ये वो बीमारियाँ जो आज से 20, 30, 40 साल पहले होती थी। आप मानते हैं इस बात को? आज से 30 40 साल पहले की बीमारियाँ हैं सर ये। मलेरिया, डेंगू, ये पहले बहुत होता था। अगर आज होता भी है तो आज लोगों को बचा लिया जाता है। इस बात को तो आप मानेंगे मेरी, है ना। डिप्थीरिया, स्मॉल पॉक्स प्लग, ये सब कुछ क्या है सर? ये सारी की सारी बीमारियाँ फैलती थी मच्छर से, चूहे से, बैक्टीरिया से। मच्छर से, चूहे से, बैक्टीरिया से, ये सारी बीमारियाँ इस चीज से फैलती थी।
चूहे से
लेकिन आपको जान के हैरानी होगी, हमारी आज की ये बीमारियाँ तो है ही नहीं कॉमन। आज की बीमारियाँ क्या हैं? आज की बीमारियाँ सर ये ऑस्टियोपोरोसिस, यानी हड्डियों में छेद हो जाना, हड्डियों में दर्द होना, अस्थमा, लोगों का दमे की प्रॉब्लम बोलते हैं इसको, सांस फूलती है, पंप लेते हैं लोग इसमें, डायबिटीज, शुगर, ठीक है, स्ट्रोक, स्ट्रोक, स्ट्रोक का मतलब होता है अटैक आना, ठीक है, कैंसर आज बहुत लोगों को है, कार्डियोवास्कुलर डिसीज, हार्ट की प्रॉब्लम कितने लोगों को, हाइपरटेंशन, बच्चों को बड़ी टेंशन होती है, आर्थराइटिस, हाथ पैर टेढ़े हो जाना, ओबेसिटी, मोटापा, अल्जाइमर्स, भूलने की बीमारी, दिमाग में टेंशन लेना, टेंशन से चिंता बहुत रहती है, ये सारी की सारी बीमारियाँ आपको क्या लगता है इसका कोज क्या है? इसका कोज है lifestyle, the way you we live. ध्यान से समझना सर, इन बीमारियों का कारण क्या है सर? इन बीमारियों का कारण है हमारा खाना पीना, इन सभी बीमारियों का कारण। आज अगर हमें शुगर है, हमारा इंसुलिन बनना बंद हो चुका है अंदर, तो इसका मतलब खाना पीना हमारा शुरू से वही कई सालों से अच्छा नहीं है। आज खाने पीने की वजह से हो रहा है सर सब कुछ। ये देखिए सर, ये खेतों के अंदर दवाई डाल रहे हैं, खेतों में उसको बढ़ाने के लिए दवाई डाल रहे हैं, उसको पेस्टिसाइड बोलते हैं। आज पेस्टिसाइड की दवाइयां डाली जाती है ताकि आपकी जो फसल है वो जल्दी से जल्दी ग्रो करे, जल्दी जल्दी आगे बढ़े, और कीड़ों को मारने के लिए भी डाली जाती है। आप इस बात से हैरान होंगे, जब इसमें दवाई डाली जाती है तो कीड़ों को मारने के लिए जो दवाई है, क्या वो हमें नुकसान नहीं पहुंचाएगी? इसने मास्क क्यों पहना हुआ है? इसने मास्क इसलिए पहना हुआ है क्योंकि ये एक इंसान को भी हार्मफुल है, हानिकारक है हम हमारे लिए भी। अच्छा, ये दवाई जब इसमें जाती है, इससे जो सब्जियां उगेगी उसमें वो दवाई के अंश होंगे। इसमें अगर जो भी ये चारा बनेगा, मान लो अभी इसी खेत को काट के गाय भैंस को खिलाया जाएगा तो ये कहाँ जाएगी दवाई इनडायरेक्टली उनके पेट में। और यही कारण है कि उनसे जो दूध आ रहा है गाय भैंस से, वो भी प्योर नहीं है। जो इनसे सब्ज़ियाँ उग रही हैं, वो भी प्योर नहीं है, क्योंकि केमिकल मिलाया जा रहा है। आगे चलते हैं। कोल्ड ड्रिंक पीते हैं आप? तो कोल्ड ड्रिंक जब आप पीते हैं तो आप इस बात को समझिएगा, आपकी एक गिलास कोल्ड ड्रिंक के अंदर 16 चम्मच चीनी के बराबर मात्रा होती है सर। एक गिलास कोल्ड ड्रिंक के अंदर 16 चम्मच चीनी के बराबर मात्रा होती है। बहुत खतरनाक चीज़ है सर ये। सर, अगर आप ये पीते हैं, मेरी सलाह है आज ही छोड़ दीजिए, आज ही सर। मैं आपको इसके दो तीन एग्जांपल दे देता हूँ। आप कोल्ड ड्रिंक की बोतल लाना सर, ठीक है? उसका ढक्कन खोलना और उसमें कुछ मत करना, उसमें एक आधा ब्लेड या पूरा ब्लेड डाल देना और ढक्कन बंद कर देना और एक हफ़्ते बाद खोलना। आप हैरान हो जाएँगे सर 24 घंटे के बाद ब्लेड गायब। एक हफ़्ते के बाद। आप इसमें दांत डालना 24 घंटे में दांत गायब हो जाता है सर 24 घंटे में। आपके घर में वॉशरूम होगा, आप वॉशरूम साफ़ करने के लिए क्या रखते हैं? हार्पिक वगैरह यूज़ करते हैं हम लोग, है ना? जुड़ती नहीं है सर, जुड़ती नहीं है। आप कोल्ड ड्रिंक की बोतल लाना, कोल्ड ड्रिंक की बोतल को फैलाना, उससे धोना, आप जान के हैरान हो जाएँगे सर। आप आपके हार्पिक से ज़्यादा क्लीन करती है कोल्ड ड्रिंक। और हम कोल्ड ड्रिंक पी रहे हैं या फिर हमारे घर में मेहमान आते हैं तो हम पिलाते हैं सर। इस बात को समझिए, मेरी सलाह है सर आपको, छोड़ दीजिए आज से कोल्ड ड्रिंक। बच्चे पी रहे हैं तो बच्चों को बिल्कुल मना कर दीजिए सर। इससे बीमारियाँ क्या क्या होती हैं? इससे हार्ट की प्रॉब्लम होती है, इससे बीपी बढ़ जाता है सर, इससे वेट बढ़ता है सर, इससे डायबिटीज होती है सर, इससे दांत सड़ते हैं सर। क्लियर है? तो इस चीज को समझना सर, ये कोशिश करो आज के आज ही इसको रिमूव कर दो। आज के बाद जिंदगी में कोल्ड ड्रिंक का नाम मत लेना सर, बड़ी खतरनाक चीज है ये। इसके बाद चलते हैं सर, ये बर्गर हो गया, आइसक्रीम हो गई, पिज्जा हो गया, केक हो गया, इन सब में मिलावट है सर। अच्छा, हो सकता है कि आप खाने पीने पे कंट्रोल कर लो, हो सकता है कि आप खाने पीने पे कंट्रोल कर लो, लेकिन इस पे कैसे कंट्रोल करोगे? Air pollution, water pollution, radiation, इस पे कैसे कंट्रोल करोगे? इस पे तो दिल्ली सरकार नहीं कंट्रोल कर पा रही, हरियाणा सरकार नहीं कंट्रोल कर पा रही। तो जब सरकारों के कंट्रोल में ये पोल्यूशन नहीं है तो हमारे कंट्रोल में तो वैसे भी नहीं है, इस पे भी कंट्रोल नहीं कर सकते। लेकिन सर आप बात समझिएगा जो मैं आपसे बात करूँगा, आज की बीमारियाँ क्या है आप इस बात को देखिए। आज की बीमारियाँ हैं कार्डियोवास्कुलर डिसीज, हार्ट की प्रॉब्लम। आज सर हर दूसरे तीसरे घर में किसी न किसी को हार्ट में ब्लॉकेज होता जा रहा है, कोलेस्ट्रॉल बढ़ता जा रहा है और उसका हार्ट में धीरे धीरे ब्लॉकेज बढ़ रहा है। डायबिटीज, आपको मैं गारंटी बोल रहा हूं सर, आप अपनी सोसाइटी में सर्वे कर लेना और चैलेंज कर रहा हूं आपको, आपकी सोसाइटी सोसाइटी में कम से कम पचास बंदा निकल जाएगा जिसको शुगर होगा। ना निकल जाएगा तो बताओ सर। आर्थराइटिस, हाथ पे टेढ़े हो जाना। आज आप पचास साठ साल की उम्र क्रॉस देखो, क्रॉस के बाद आप देखोगे हाथ पे टेढ़े हो रहे हैं, है ना, हड्डियों में जान नहीं है। कोई भी बुजुर्ग आदमी आज फिसल जाता है, गिर जाता है तो फ्रैक्चर हो जाता है छोटी छोटी चीजों में। आज सर हड्डियां कमजोर हो चुकी है हमारी। मोटापा, आज हर दूसरे इंसान को मोटापा बढ़ता जा रहा है सर, हमारे खाने पीने की वजह से। हाइपरटेंशन, बहुत टेंशन लेना, कैंसर की प्रॉब्लम सर, बहुत लोगों को कैंसर है, ऑस्टियोपोरोसिस, हड्डियों में दर्द होना, छेद होना, एलर्जी, बहुत लोगों को एलर्जी है सर, पानी से एलर्जी, धूप से एलर्जी, ठीक है ना, धूल से एलर्जी, किसी ना किसी चीज से एलर्जी रहती है। स्टोन प्रॉब्लम सर, मैं आपको चैलेंज कर रहा हूं, आप हर दूसरे से तीसरे घर में जाओगे ना, आपको एक व्यक्ति गारंटीड मिल जाएगा जो बोलेगा मुझे पथरी है।
हम्म।
नहीं मिल जाएगा तो बोलो सर। हर सातवें में से एक बंदे को पथरी है सर, हर सात में से एक बंदे को पथरी है, हिंदुस्तान का रिकॉर्ड है ये। आप सोच रहे हैं इस बात को? Gynaecological problems sir, 90% girls में, वुमेन्स में आज ये प्रॉब्लम चल रही है, मंथली प्रॉब्लम, डेट्स की प्रॉब्लम, आज ये बहुत प्रॉब्लम चल रही है सर।
हम्म।
आगे चलते हैं, लीवर, क्योंकि खाना पीना सही नहीं है सर, तो लीवर तो खराब होना ही होना है।
हम्म।
तो सर मैं आपको अपने प्रोडक्ट के बारे में बताऊंगा, थोड़ा ध्यान से समझिएगा। एक एक प्रोडक्ट बड़ा कीमती है सर। इम्यूनोडॉक सर, शुगर को छोड़कर सैकड़ों बीमारियों में काम आता है और हमारा अल्टीमेट रिजल्ट है सर इसका। अस्थमा में बड़ा जबरदस्त इसका रिजल्ट आता है। हमारा प्रोडक्ट आता है, हमारा प्रोडक्ट है सर डायबोडॉक। आप नाम से देख रहे होंगे डायबिटीज।
हम्म।
आज डायबिटीज के बहुत पेशेंट है सर, बहुत लोगों को शुगर है। आप हमारा ये वाला प्रोडक्ट दे देना सर, हमने 500-500 शुगर लेवल, 600-600 शुगर लेवल महीने महीने, डेढ़ डेढ़ महीने के अंदर कंट्रोल किया है इस प्रोडक्ट की वजह से। ठीक है, आगे चलते हैं सर। अगला प्रोडक्ट है सर ऑर्थोडॉक। ये बहुत कॉमन प्रॉब्लम है सर, आप इस बात को समझेंगे। 40 साल उम्र ज्यादा होती है, 45 साल से उम्र ज्यादा होती है, घुटनों में दर्द होना शुरू हो जाता है। यस और नो?
Yes sir.
हो जाता नहीं हो जाता सर? हो जाता है। आज बहुत सारे लोगों को आज घुटनों की प्रॉब्लम है सर। ये वाला प्रोडक्ट के साथ थंडर ब्लास्ट कॉम्बिनेशन में दे देना, मैं बोल रहा हूँ सर 3 महीने से 4 महीने पिला देना, घुटनों का दर्द ठीक हो सकता है।
हम्म।
हमारा प्रोडक्ट है गाइनोडॉक। आज बहुत लोगों को प्रॉब्लम्स है, लेडीज प्रॉब्लम है, मंथली प्रॉब्लम है, डेट्स प्रॉब्लम है, उसके अंदर आप हमारा गाइनोडॉक प्रोडक्ट देना सर, बहुत अल्टीमेट रिजल्ट है sir, ultimate result sir. ओबिडो ये फैट कम करता है सर, मोटापा कम करता है, इसके बड़े जबरदस्त रिजल्ट आते हैं। अगर इसको अच्छे से लिया जाए, रूटीन से लिया जाए, फॉलो किया जाए, परहेज किया जाए, मैं गारंटी बोलता हूँ सर रिजल्ट आता है इसका। इसके बाद आता है थंडर ब्लास्ट। थंडर ब्लास्ट का काम क्या है सर? ये पूरी बॉडी की नसें खोलता है, इसका पहला काम। दूसरा काम, ये ज्यादातर प्रोडक्ट के कॉम्बिनेशन में दिया जाता है। तीसरा काम, इसका काम क्या है? ब्लड को प्योरीफाई करता है ये, यानी कि जो हमारा खून है उसको साफ करेगा।
हाँ।
जब सर हमारा खून साफ होगा तो आधी से ज्यादा बीमारियां तो ऐसी भी खत्म हो जाएगा। आगे चलते हैं सर, ये हमारा कार्डियोडोक है। जैसे आप नाम देख रहे हैं, लोगो देख रहे हैं, हार्ट बना हुआ है सर। हार्ट में ब्लॉकेज हो जाता है, कोलेस्ट्रॉल बढ़ जाता है। आप हमारा ये वाला प्रोडक्ट देना सर, हमने इस प्रोडक्ट से लोगों के ऑपरेशन तक भी रुकवाए हैं सर, ऑपरेशन तक भी रुकवाए हैं सर। मैनपुरी के अंदर हमारी एक मैम है, हमारे साथ एक मिस्टर पवन सर की एक सिस्टर है, उनकी सगी सिस्टर रहती है मैनपुरी में, उनका हार्ट का ऑपरेशन था। आपको मैं गारंटी के साथ इसकी रिपोर्ट तक मंगवा सकता हूँ। हमारी कंपनी में हमारे साथ काम करते हैं पवन सर। लिवोडोक लीवर में, लीवर में काम करता है। अगर लीवर फेल भी हो जाए, लीवर डैमेज हो जाए, 80% लीवर डैमेज तक में हमने इससे रिजल्ट निकाले हैं सर। 80% डॉक्टर ने बोल दिया था घर जाओ, एक बंदा है हमारी कंपनी में, इसको रिजल्ट मिला है, डॉक्टर ने बोल दिया था कि सर घर जाओ, जितने दिन बचे हैं उतने दिन जी लो, लेकिन सर हमारे प्रोडक्ट से एक साल से ज्यादा हो गया, बंदा जिंदा साइकिल चला रहा है आज की डेट में इस प्रोडक्ट की वजह से, साइकिल चला रहा है इस प्रोडक्ट की वजह से। अगला प्रोडक्ट स्टोन डॉग, ऐसे रिजल्ट है ना इस प्रोडक्ट के, मेरी नजर में आज तक जितने भी लोगों ने स्टोन डॉग लिया है पथरी के लिए, आज तक एक बंदा नहीं इसको स्टोन ना निकला हो। स्टोन निकलता है सर इससे, जो स्पेशली किडनी में होता है। आगे चलते हैं सर, पाइलोडॉक पाइल्स के लिए काम आता है, और पाइल्स आप जानते हैं कि बहुत भयंकर बीमारी है जिसके लिए एलोपैथी में सिर्फ ऑपरेशन बताया जाता है, लेकिन ऑपरेशन की जरूरत नहीं है, पाइल्स से आपका ऑपरेशन भी रुकेगा, ठीक भी हो सकता है। क्लोरोडॉक ये लंग्स में काम आता है, फेफड़ों के इन्फेक्शन ना हो, फेफड़ों में जो इन्फेक्शन कभी कभी होता है, ब्लड इन्फेक्शन होता है, क्लोरोडॉक वहां पर हम दे सकते हैं। इसके बाद है एलोवेरा, बॉडी को डिटॉक्स करता है ये, ये बॉडी को अंदर से साफ करता है, अंदर की गंदगी को साफ करता है, आपके चेहरे पे ग्लो लेके आता है। एलोवेरा आप इसको यूज करने करिए सर। ये पंच तुलसी है, नॉर्मल चाय में पानी में आप इसको रेगुलर यूज करेंगे, धीरे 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 आपकी जो दिल है, आपके जो हार्ट है, उसके अंदर का अगर कार्बोहाइड्रेट जमा हुआ है या फैट कहीं पर जमा हुआ है, उसमें भी रिलीफ करता है, ये बहुत अच्छा काम करेगा। ये नोनी है सर, ये एक नॉर्मल पर्सन भी पी सकता है। हमारी बॉडी में कभी कभी क्या होता है, छोटी छोटी कोशिकाएं ना खत्म हो जाती है, डेड हो जाती है, और वो जगह जगह पे छोटी छोटी दो चार कोशिकाओं को झुंड बनता रहता है, जो आगे चल के पांच साल दस साल पंद्रह साल बाद कैंसर का रूप भी ले सकता है। अगर नोनी हम रेगुलर यूज करते रहेंगे तो अगर कोई भी हमारी बॉडी में जो कोशिकाएं मर गई हैं, मर रही हैं, उनको रिपेयर करेगा, उन ट्यूमर्स को खत्म करेगा। इवन कैंसर पीड़ित पेशेंट को भी आप ये वाला प्रोडक्ट दे सकते हैं। आगे चलते हैं, ये है हमारे किड्स बच्चों के लिए सर, अल्टीमेट प्रोडक्ट है। बहुत सारे बच्चे ऐसे होते हैं जिनकी ग्रोथ नहीं होती, फिजिकल ग्रोथ नहीं है, मानसिक ग्रोथ नहीं है, एज तो बढ़ रही है लेकिन उस हिसाब से ग्रोथ नहीं है, आप उसमें ये दे सकते हैं। ये हमारा थायराइड, थायराइड आप समझ रहे हैं सर, थायराइड की आज बहुत प्रॉब्लम है, ठीक है, तो आप थायराइड के लिए ये वाला थायराइड प्रोवाइड कराइए। ये फीवर डॉक है, वायरल फीवर आपने सुना होगा, वायरल फीवर में जैसे डेंगू है, मलेरिया है, टाइफाइड है, उसके अंदर आप हमारा ये वाला प्रोडक्ट देंगे सर, अल्टीमेट रिजल्ट है। हमने दो दो तीन तीन पांच पांच डोज के अंदर भी इसके रिजल्ट देखे हैं, मैं दिनों की बात भी नहीं करूंगा, हमने डोज में इसके रिजल्ट देखे हैं। इसके बाद हर्बल टी, ये फैट कम करती है और एक हर्बल टी भी है, एक ग्रीन टी के हिसाब से भी उसको पी सकते हैं। ये हमारा प्रोडोक है सर। प्रोडोक बोले तो बच्चों के लिए, जैसे आप बॉर्नवीटा लाते हैं, हॉर्लिक्स लाते हैं, लाने की जरूरत नहीं है, आप इसको प्रोडोक को उसी तरह पियेंगे, प्योर आयुर्वेदिक के कोई साइड इफेक्ट नहीं है, बहुत अच्छे रिजल्ट हैं। एक्सीयर शैम्पू है, ये हेयर डॉग ऑयल है सर। जैसे बहुत लोगों के बाल टूटते हैं सर, बाल टूट रहे हैं, बाल झड़ रहे हैं, उसमें आप हमारा ये वाला प्रोडक्ट देंगे पीने के लिए। अगर आप इम्यूनोडॉक देंगे और लगाने के लिए देंगे, अगर उम्र 25 साल के आसपास या 28 साल के आसपास है, उससे कम है, उसके अंदर रिजल्ट आने के बहुत अच्छे चांसेस हैं। अभी कौन सा पेस्ट यूज कर रहे हैं सर आप?
पतंजलि।
पतंजलि। आप इस बात को समझिएगा सर, आप पतंजलि पेस्ट यूज कर रहे हैं, मैं गारंटी के साथ बोल सकता हूं सुशील सर, आप पेस्ट के अलावा क्या यूज करते हैं पतंजलि का?
अगर आप जो पेस्ट यूज़ कर रहे हैं, उसमें उस पेस्ट के अलग अलग क्या क्या यूजेस हैं, बताइए।
पेस्ट भी है।
खाली पेस्ट करते हैं। मैं आपको अपने प्रोडक्ट का बताता हूँ क्या क्या यूजेस है। जल जाएगा, कट जाएगा, चोट लग जाएगा, चौबीस घंटे में इसे लगा देना, सुखा सकता है जख्म को, एंटीबायोटिक है इसमें। कहीं पर चोट लग गई है, खून बह रहा है, आप लगा देना, खून को रोक देता है उसी वक्त। दूसरी चीज, आपको दांत खाद या कुछ खुजली टाइप हो गया, उसके ऊपर आप गुलाब जल में मिला के इसको लगाना सर, अल्टीमेट फर्क आएगा, आप देखेंगे चौबीस से अड़तालीस घंटे के अंदर फर्क आना शुरू हो जाता है इसमें। कोई चोट का निशान है, दांत खाद का निशान है, फुंसी फोड़े का निशान रह जाता है, उसमें भी इसको तो मास्क भी हटाता है ये। इसके अलावा कभी कभी आपने खाना खा खाते हैं तो गैस बन जाती है, उस गैस में आप इसको अप्लाई करेंगे, आधा कप गुनगुना पानी लीजिए और थोड़ा सा हमारा डेंटोडॉक मिलाइए, घोल के पी जाइए सर, 10 से 20 सेकंड में गैस फुल हो जाएगी सर, गारंटी है आपके साथ। तो ये इतने इससे, और जब आप इससे ब्रश करेंगे, हाँ आयुर्वेदिक है, शुरू में कड़वा लग सकता है, लेकिन ये मेरा वादा है आपसे, आप इसको 3-4 दिन यूज कर लेना, आप दुनिया के सारे पेस्ट भूल जाओगे इसको यूज करने के बाद। ठीक है सर, आगे चलते हैं सर। ये हमारे ना कुछ ब्यूटी के आइटम्स हैं, ठीक है, जैसे कुकुम्बर क्रीम है, सेफ्रॉन जेल है, केयर क्रीम है, फेस पैक है, फेस स्क्रब है, फेस वॉश है। ये अल्टीमेट सारे के सारे हमारे ब्यूटी आइटम्स है, बड़े जबरदस्त। ये हमारा बीटोन जेल है, एक्सी, एक्सी हेयर कंडीशनर है, ये जैसी जेल है, ठीक है सर। जैसे फॉर एग्जांपल ये हमारा, जैसे आपने एक्सी हेयर शैम्पू आया था, हेड ऑयल आया था, ऐसी हमारा कंडीशनर भी आता है। जैसी जेल, जैसे मूव होती है, वॉलिनी होती है, उसके अंदर आप हमारा जैसी जेल उसके अलावा यूज करेंगे, बहुत अल्टीमेट रिजल्ट है सर। ये हमारा एडिक्ट हो सर। आज आप देखते होंगे बहुत लोगों को प्रॉब्लम है, एडिक्शन है, नशा करते हैं लोग, किसी भी प्रकार का नशा हो, किसी भी प्रकार का, आप हमारा एडिक्ट देना सर। हमने अभी अभी लॉन्च हुआ हमारा छह महीने पहले ये, और छह महीने के अंदर बहुत लोगों पे इसने अपना असर दिखाना शुरू कर दिया, बहुत अच्छे रिजल्ट है, लोगों के नशा भी छुटाने का काम है सर यहाँ पे। सोचो, कफ डॉग, आपकी खांसी कितनी भी खतरनाक हो सर, कितनी भी खतरनाक, आप हमारा कफ डॉग यूज करेंगे, आपको दो से तीन दिन लगातार यूज करना, रिजल्ट नजर आ जाएगा। एलर्जी डॉग सर, एलर्जी जैसे आप सुनते हैं एलर्जी बहुत हो गई, किसी को बहुत छींके आते हैं, छींके बहुत आती हैं, किसी को धूप से धूल से एलर्जी है, इसमें आप एलर्जी डॉग यूज कराएंगे सर। इसके बाद आता है सर वेंडोक ऑयल। वेंडोक ऑयल में क्या है सर, नसें खोलता है, आप नसें बाहर से मालिश करेंगे, नसों को खोलने का काम करता है, बड़ा जबरदस्त प्रोडक्ट है हमारा। त्रिफला रस, जैसे वात पित्त कफ इस टाइप की जो भी चीजें अंदर आपके हैं उसको रिमूव करेगा, उसको ठीक करेगा। ये हमारा ब्रेन डॉग रस है, बहुत लोगों को थोड़ा सा मेमोरी लॉस है, भूलने की बीमारी है, तो ये दिमाग में खुराक देता है एक तरीके की, ब्रेन डॉग है ये, तो उसके अंदर बहुत अच्छा रिजल्ट दिखाएगा, मेमोरी पावर बढ़ाता है आपकी। तो अभी तक जो मैंने आपसे प्रोडक्ट शेयर किए हैं सर, हमारे ये वो सारे प्रोडक्ट है जो मैंने आपसे अभी तक शेयर किए हैं सर। अब जो मैं आपसे बात करने वाला हूं ये बहुत इंपॉर्टेंट है। हो सकता है अभी तक आप मेरी बातों में 10 15 20 मिनट से हम लोग बातें कर रहे हैं, हो सकता है कि आप मेरी बातों में ध्यान दे रहे थे, नहीं दे रहे थे, कितना सुन रहे थे, कितना नहीं सुन रहे थे, कितना समझ रहे थे, कितना नहीं समझ रहे थे, लेकिन, लेकिन अब जो मैं आपसे बातें करूंगा सर, मैं गारंटी देने को तैयार हूं आपको, गारंटी। ये बात अगर आपने समझ ली, सुन ली, आपकी लाइफ 2 से 3 साल में चेंज होगी, मेरा वादा है। ध्यान से समझना सर।
हमने, मैंने आपसे कुछ प्रोडक्ट शेयर किए, ठीक है? आपको करना कुछ नहीं है, इनमें से कुछ ऐसे प्रोडक्ट जो आपकी फैमिली में यूज़ हो सकते हैं या आपकी जान पहचान में अगर कोई बीमार है तो वहाँ पर आप हमसे लेके सेल कर सकते हैं ताकि बीच का मार्जिन आपको मिल जाए। तो आपको क्या करना है, इस बिज़नेस में that is you join करना है कुछ प्रोडक्ट के साथ। क्लियर है? कितने प्रोडक्ट्स, क्या प्राइस ही मैं आपसे लास्ट में शेयर करूँगा। कुछ प्रोडक्ट से आपने कुछ प्रोडक्ट पसंद किए, ज्वाइन कर लिया हमारे साथ, ठीक है सर? अब करना क्या है, जैसे आप हमारे यहाँ से ज्वाइन करेंगे, जो भी प्रोडक्ट्स आप लेंगे वो आपको मिलेंगे ट्वेंटी परसेंट डिस्काउंट पे। कितने पे सर?
Twenty percent.
मान लीजिए आपने हमारे यहाँ से दस हज़ार रुपए के प्रोडक्ट लिए तो उसकी एक्चुअल कीमत बारह हज़ार की है। आपने हमारे यहाँ से पंद्रह हज़ार के प्रोडक्ट लिए तो उसकी एक्चुअल कीमत अट्ठारह हज़ार की है। यानी कि आपको बीस परसेंट का लगभग डिस्काउंट मिलेगा। यह आपकी पहली इनकम हो गई सर। क्योंकि अब जो मैं आपसे बातें करने वाला हूं वो आपकी जेब में पैसा कैसे आए ये जरूरी है सर। इसी तरीके से होगा क्या, ध्यान से समझना। आपके भी कुछ कॉन्टेक्ट्स होंगे, आपके भी कुछ अच्छे दोस्त होंगे, आपके भी कुछ फैक्ट्री में काम करने वाले लोग होंगे, आपके भी बहुत सारे परिचित लोग होंगे। तो आपको करना क्या है, ध्यान से सुनिएगा। That is you plan आपको नहीं बताना, समझाना आपको नहीं है, आपको कुछ नहीं करना है, आपको सिर्फ लोगों से मिलवाना है, प्लान दिखाना, प्लान समझाना, कन्विंस करना, ये सारे काम हमारे हैं। आपका काम सिर्फ इतना है कि आप मिलवा दीजिएगा बस। और जब हम सब कुछ सारा काम कर देंगे, प्लान दे देंगे, समझा देंगे, कन्विंस कर देंगे, उसके बाद सिर्फ आप इतना बोल देना, कर यार मैं भी तो कर रहा हूं, बस ये फाइनल पुशअप चाहिए, आपसे कुछ नहीं चाहिए, इतना तो कर सकते हो, हो जाएगा, हो जाएगा सर इतना तो यस। आगे चलते हैं कैसे। मान लीजिए आपने हमें दो चार छह दस लोगों से मिलवाया, कुछ आपके दो चार छह दस लोगों से हम मिले, हम आपके दो चार छह दस लोगों से मिलेंगे सर, सारे लोग ज्वाइन नहीं करेंगे तो घबराना मत, ये बिजनेस है, बिजनेस में सब होता है सर, कुछ करेंगे कुछ नहीं करेंगे। तो आपके दो चार छह दस लोगों से हम मिले, दो लोगों ने ज्वाइन किया मान लीजिए, लेफ्ट और राइट, ठीक है। जैसे ही आपके दो लोगों ने ज्वाइन किया, आपका बन गया एक जोड़ा, और यहां से आपकी दूसरी इनकम आनी शुरू हो जाएगी जिसे बोलते हैं पेयर इनकम या बाइनरी इनकम। ये आपकी दूसरी इनकम है। पहली इनकम क्या थी आपकी? रिटेल प्रॉफिट बीस परसेंट। दूसरी इनकम की जोड़े की इनकम, पेयर इनकम या इंसेंटिव इनकम या बाइनरी इनकम, कुछ भी आप कह सकते हैं। वो हो गई आपकी एक जोड़े पे एक हजार रुपए। आपका एक जोड़ा बना, आपने एक हजार रुपए कमा लिया। क्लियर है सर? यहां पर आप बहुत सारे लोगों को जानते होंगे, कोई भी हम दो नाम यहां पर सोच लेते हैं जो आपके थोड़े क्लोज लोग हो सकते हैं, जैसे कोई भी दो नाम बताइए।
राजकुमार,
राजकुमार,
आशीष।
आशीष। अच्छा, आप इन्हें कैसे जानते हैं सर?
एक भाई एक जीजा है।
अच्छा, एक आपके भाई एक गीता, यानी कि काफी क्लोज लोग हैं। थोड़ा ध्यान से समझिएगा सर। मान लीजिए आपने ज्वाइन किया, एक राजकुमार जी आ गए, इधर एक आशीष जी आ गए, ठीक है। अब मान के चलते हैं कि ज्वाइन कर लिया इन्होंने। आप एक बात बताइए सुजीत सर, आप जो काम कर रहे हैं कितने समय से कर रहे हैं?
आठ दस साल।
दस साल हो गए।
हम्म।
क्या आज भी आपको थोड़ा बहुत जाना पड़ता है, ध्यान देना पड़ता है, दिखाना पड़ता है, अपने आप की प्रेजेंस दिखानी पड़ती है, ऐसा है या नहीं है? आज भी ऐसा तो कभी नहीं होगा कि आप दो महीना, चार महीना, छह महीना, साल भर घर पे बैठे रहो, काम होता रहे, क्या होगा ऐसा? नहीं होगा। लेकिन ये दुनिया का एकमात्र ऐसा बिज़नेस है, एकमात्र एकमात्र बिज़नेस है सर।
हम्म।
आपने ज्वाइन किया, दो लोगों को ज्वाइन कराया, चाहे वो आप दो दिन में करा दो, एक दिन में करा दो, दस दिन में करा दो, जिस दिन करा दिया, उस दिन अगर जिस दिन आपकी टीम काम शुरू कर देगी, आपकी टीम भी अगर काम करेगी तो भी पैसा आएगा आपको। अब सोचो, राजकुमार सर ने ज्वाइन किया सर। अच्छा राजकुमार सर को भी प्लान दिखाना नहीं आएगा शुरू में, जैसे आपको नहीं आया। ऐसी राजकुमार सर को भी हम लोगों ने मिलकर सपोर्ट किया। मैं और निधि मैम ने सपोर्ट किया, थोड़ा बहुत सपोर्ट आपसे भी आपको क्या ले लिया, आपको साथ में रख लिया बस। तो राजकुमार सर के भी हमने दो चार लोगों को प्लान बताया, एक व्यक्ति आ गया। कितना आ गया?
एक मिनट।
एक व्यक्ति आ गया और आपके दो लोग इधर आ गए, एक यहाँ पर आ गए। पहले आपने ज्वाइन कराया राजकुमार जी को, आशीष जी को, राजकुमार जी के थ्रू मान लो एक और आ गया।
हम्म।
इनका नाम हम मान लेते मोहन, कोई मोहन जी आ गए। ठीक है? तो अब सुशील सर आपके दो लोग हो गए लेफ़्ट में, एक हो गया राइट में। तो पहले एक पेयर बना था तो पेयर का हज़ार रुपए आपको मिल चुका था। तो कंपनी कहती है जिस दिन भी, लैंग्वेज समझना सर, कंपनी कहती है जिस दिन भी आपका दो और एक का रेशियो पूरा हो जाएगा, उस हफ़्ते में आपको इस रेशियो का पंद्रह सौ रुपए अलग से आएगा, जो आपका बोनस का चेक कहलाता है, तीसरी इनकम।
हम्म। हम्म।
अब एक बात समझना यहाँ पे, आप अपने दस साल से जिस काम को कर रहे हो उसमें आपको आज भी कहीं ना कहीं थोड़ा बहुत इन्वॉल्वमेंट दिखाना पड़ रहा है, लेकिन एक परसेंट आपने राजकुमार सर को ज्वाइन कराया, आशीष सर को ज्वाइन कराया, और राजकुमार सर के थ्रू जैसी एक सेल आ गई, आप अगर एक परसेंट अवेलेबल नहीं भी थे और राजकुमार सर ने कोई सेल निकाल दिया हमारी सपोर्ट से भी निकाल, तब भी आपका दो और एक पे पहला लेवल हो गया, आपको पंद्रह सौ रुपए का बोनस आएगा ही आएगा सर। सर है ना ज़बरदस्त कॉन्सेप्ट है।
यस सर.
तो आगे चलते हैं सर, आपका पहला लेवल पूरा हो गया, इसे बोलते हैं ब्रॉन्ज लेवल। क्या कहते हैं सर?
ब्रॉन्ज.
ब्रॉन्ज लेवल पे आपको टोटल इनकम हो जाती है ढाई हज़ार की। हज़ार रुपए जोड़ेगा, पंद्रह सौ रुपए बोनस का टोटल ढाई हज़ार रुपए कमा लिया। अब आगे चलते हैं सर। अब ये दो लोग आ गए सुशील सर हमारे पास।
हम्म।
ये दो लोगों के साथ मिलके हमें क्या करना है, छह लोगों को ज्वाइन कराना है इधर, और इस एक के साथ मिलके कराना है तीन लोगों के साथ इधर।
हम्म।
एक चीज समझनी है सर, आपको छह और तीन अपनी लिस्ट से आ सकते हो तो ठीक है, नहीं तो टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। इनके पास भी तो लिस्ट है, इनकी लिस्ट पे थोड़ा बहुत हमें सपोर्ट करना, थोड़ा बहुत काम करना है, आप साथ दे देना सर, बिज़नेस तो हम चला के देंगे आपको।
हम्म।
क्लियर सर? तो होगा क्या, दो लोगों से मिलकर काम किया, छह लोग इधर आ गए, इसके साथ काम किया, तीन लोग यहाँ आ गए।
हम्म।
अब यहाँ पे चेक कैसे बनता है थोड़ा ध्यान से समझना सर। तो आपका एक जोड़ा बना अगले हफ़्ते मान लेते हैं सर, तो अगले हफ़्ते आपका एक हज़ार रुपये आ जाएगा।
हम्म।
अगले हफ़्ते फिर एक जोड़ा बना, आपको एक हज़ार रुपये फिर आ जाएगा। अगले हफ़्ते फिर एक जोड़ा बना, आपको एक हज़ार रुपये फिर आ जाएगा।
ठीक है सर? जोड़े का पैसा, ये चीज समझानी जरूरी है ध्यान से।
हम्म।
सर, जोड़े का पैसा हफ्ते हफ्ते आएगा और बोनस वाला पैसा उस हफ्ते में आएगा जिस हफ्ते में रेशियो पूरा हो जाएगा।
जैसे
क्लियर है सर? तो ध्यान से समझना, मान लो ये जोड़े तीन के तीन एक ही हफ्ते में हो जाते हैं तो तीन हजार आपको इकट्ठे भी आ सकते हैं। तो जितने जोड़े बनते हैं उतना हर हफ्ते आएगा। ठीक है? तो मैंने आपको समझ लिया कि एक हफ्ते में एक मान लेते हैं, स्लो स्लो मान लेते हैं हम। तो जिस भी हफ्ते में टोटल छह हो जाएंगे इधर, और तीन हमारे जोड़े के यहां पर हो ही रहे थे, तो टोटल छह और तीन जिस दिन हो जाएंगे आपका बोनस का चेक आएगा साढ़े चार हजार रुपये, ये अलग है, तीन हजार ये अलग है, साढ़े चार ये अलग है, टोटल हो गया साढ़े सात हजार रुपये सर। और अगर मैं दो लेवल की बात करूं आपसे तो दो लेवल पे आपका चेक टोटल बनता है दस हजार रुपये, जिसमें आपने शुरू में दो ही लोग ज्वाइन कराए थे और दो से चार, छह, आठ, दस, बारह लोग टोटल आए, आपके दस हजार रुपये आ रहे हैं। आगे चलें सर, आगे चलें।
यस सर.
अगला लेवल होता है सर गोल्ड लेवल। कौन सा लेवल होता है सर?
गोल्ड.
गोल्ड लेवल पे क्या होता है सर? छह लोग आए थे हमारे पास, तीन आए थे। अब इन छह और दो के साथ मिलकर हमें नए करने हैं बारह, और तीन और एक चार लोगों के साथ मिलकर करने हैं इधर छह। छह जोड़ों पे आपको आ गए छह हजार रुपए। ठीक है सर? और ये छह हजार रुपए हो सकता है एक हफ्ते में छह की छह सेल लग जाए तो एक हफ्ते में भी आ सकते हैं, कभी एक सेल लगी, कभी दो सेल लगी, तो उस हिसाब से आएंगे। जितना जोड़ा होगा उतना टूट टूट के आ जाएगा। चीज को ध्यान रखनी है, ये रेशो जिस हफ्ते में पूरा हो जाएगा उस हफ्ते में आपका इकट्ठा जो चेक आएगा वो होगा नौ हजार रुपए। आगे चलें सर, अगला लेवल होता है सर प्लेटिनम। अगला लेवल प्लेटिनम होता है चौबीस इधर बारह इधर, बारह पेयर पे बारह हजार रुपए आप कमाते हैं।
बारह हज़ार।
कभी दो हजार मान लीजिए, कभी तीन हजार का आ गया, कभी एक हजार आ गया, कभी चार हजार आ गया, टूट टूट के जितना बनेगा उतना पेयर का चेक आ जाएगा। जिस हफ्ते में चौबीस बारह हो जाएगा, जिस भी हफ्ते में हो, चार हफ्ते में हो जाए, पांचवें हफ्ते में हो जाए, उस हफ्ते में आपको अलग से आएंगे बीस हजार रुपए का बोनस का चेक। तो अभी सर हम तीन इनकम को कैरी कर रहे हैं। पहली इनकम आपकी ज्वाइनिंग पे मिली थी आपको, दूसरी इनकम जोड़े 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 की हर लेवल पे बनी रही है, और तीसरी इनकम भी बोनस की हर लेवल पे आपको मिल रही है इकट्ठी। क्लियर है सर? अगला लेवल कौन सा है सर हमारा? है अगला लेवल एमरल्ड। कौन सा है सर?
हंड्रेड।
एमरल्ड। अड़तालीस इधर चौबीस इधर, चौबीस जोड़े पे चौबीस हजार रुपए तो मिलेगा आपको जोड़े का। कभी तीन हजार, कभी चार हजार, कभी पांच हजार, हो सकता है कभी आठ हजार, कभी सात हजार, डिपेंड करता है कि कितने जोड़े पे हम चल रहे हैं, कितनी अच्छी परफॉर्मेंस कर पा रहे हैं। जिस हफ्ते में आपका ये एमरल्ड लेवल हो जाएगा उस हफ्ते में आपके अकाउंट में इकट्ठा आएगा पैंतालीस हजार रुपए का चेक बोनस का। अगला लेवल होगा टोपैज।
120 से इधर, 60 से इधर, 60 जोड़े पे कितना आया?
साठ हज़ार
साठ हजार रुपए सर। साठ जोड़े पे कितना आया?
साठ हज़ार।
साठ हजार रुपए। साठ हजार रुपए आ गए। ये टूट टूट के आएँगे सर, कभी सात, कभी छह, कभी पांच, कभी दस, कभी बारह, कभी ग्यारह, कभी नौ, कभी दस, कभी ग्यारह, कभी बारह। ठीक है सर। जैसे ही आपका ये लेवल पूरा हो जाएगा, उस हफ्ते में आपके अकाउंट में इकट्ठा पैसा आएगा सर। कितना है सर?
डेढ़ लाख।
डेढ़ लाख रुपए एक हफ्ते में आएगा सर इकट्ठा। और प्लस जैसे ही आपका टॉप लेवल हो जाएगा, आप एक इंटरनेशनल टूर घूमने जाएंगे, Bangkok and Thailand, by air, आना जाना रहना खाना पीना सब फ्री कंपनी की तरफ से होगा सर। और आपका पासपोर्ट यहां से शुरू हो जाएगा लगना, आपकी जिंदगी के सपने यहां से एक और शुरू हो जाते हैं। ये आपकी चौथी इनकम है जो इंटरनेशनल लेवल पे आप घूमने जाएंगे। क्लियर हो गया सर? अगला लेवल आता है सर जिसे बोलते हैं रूबी स्टार। क्या बोलते हैं सर? रूबी स्टार पे क्या होता है सर? 240 इधर, 120 इधर। 120 का मतलब हो गया एक लाख बीस हजार रुपए जोड़े का।
जोड़े वाली।
कभी 12, कभी 14, कभी 13, क्योंकि जैसे आपकी टीम बढ़ती जा रही है आपकी वीकली पेमेंट, वीकली चेक भी बढ़ जाएंगे, यानी कि आप महीने का भी बहुत अच्छे लेवल पे चले जाएंगे। तो जैसे ही आपका रूबी स्टार पूरा होगा, आपके अकाउंट में इकट्ठा जो बोनस का चेक आएगा वो होगा सर एक लाख अस्सी हजार। प्लस अब आपकी यहां से पांचवी इनकम शुरू हो जाएगी। अब पांचवी कैसे सर? पहले रिटेल प्रॉफिट, दूसरा जोड़े की इनकम, तीसरा बोनस की इनकम, चौथी इंटरनेशनल टूर, पांचवा अब जो मैं आपको बताने वाला हूं इसे बोलते हैं बाइक फंड।
जोड़े वाली, बोनस। इंटरनेट। हम्म।
पचास हजार रुपए का बाइक फंड आपको मिलेगा यहाँ पे, और एक अस्सी प्लस पचास दोनों दो लाख तीस हजार रुपए।
हम्म।
कितने हो गए सर?
दो लाख तीस हज़ार।
ये आपके अकाउंट में इकट्ठा आएगा सर, ये आपके अकाउंट में इकट्ठा आएगा। ये हो गया सर रूबी स्टार। यहां तक समझ में आया सर? अगला लेवल होगा सफायर। सफायर लेवल पे 480 लोग इधर आएंगे, 240 लोग इधर आएंगे। 240 का मतलब हो गया दो लाख चालीस हजार रुपए। कितना सर?
दो लाख चालीस हज़ार।
दो लाख चालीस हजार रुपए ये रहेगा आपका वीकली पेमेंट में, जैसे कभी 20, कभी 24, कभी 22, कभी 21, कभी 19, कभी 20, कभी 19, कभी 20, कभी 21, कभी 22, ये आपका वीकली रहेगा। जिस हफ्ते में आपका सफायर लेवल पूरा हो जाएगा उस हफ्ते आपका अकाउंट में इकट्ठा पैसा आएगा सर तीन लाख साठ हजार रुपए अलग से चेक बोनस का। और अब जैसा मैं बता रहा था, आप पहले गए थे इंटरनेशनल टूर अकेले घूमने, अब आपकी फैमिली में से दो बच्चे और आप हस्बैंड वाइफ जा सकते हैं। मैम के लिए भी यहाँ पर एक बेनिफिट है, आप जाएंगे दुबई घूमने के लिए, वो भी चार टिकट मिलेगी जिसमें आप जाएंगे, मैम जाएंगी, दो लोग आपके परिवार से जाएंगे।
हम्म।
सर कैसा रहेगा सर? मजा नहीं आ जाएगा?
यस।
आ जाएगा सर मज़ा। अब चलते हैं सर, अब हम चलते हैं सर नौवे लेवल पे। 960 से लेकर 480 से लेकर। अच्छा एक चीज़ और बता दूँ, इस चीज़ को नहीं घबराना है कि इतनी बड़ी टीम कैसे बनेगी 960 लोग कहाँ से आएँगे, आपको नहीं लाने हैं। ये टीम जो बन जाती है, टीम से इतनी सेल्स बढ़ जाती है, आपको पता भी नहीं चलेगा नौ सौ, हज़ार, दस हज़ार, बीस हज़ार लोग कहाँ से आएँगे, आपको ही नहीं पता चलेगा। ठीक है? तो नौवे लेवल पे हम चलते हैं, स्टार सब नौ सौ साठ, चार सौ अस्सी, चार लाख अस्सी हज़ार रुपए, चार लाख अस्सी हज़ार रुपए पेयर का चेक है। ठीक है? कभी उन्नीस, बीस, अट्ठाईस, तीस, पैंतीस, चालीस, सत्ताईस, अट्ठाईस, इतना आएगा। दो लाख बीस हज़ार रुपये बोनस का आएगा और छह लाख रुपए सर, छह लाख रुपए कार फंड का मिलेगा, कार फंड का। और अभी आप दुबई घूमने गए थे, अब आप जाएँगे सिंगापुर, मलेशिया जाओगे सर अब आप घूमने। ठीक है? दसवां लेवल होता है सर डायमंड का, और ये इस बिज़नेस का सबसे इंपॉर्टेंट और सबसे ज़बरदस्त लेवल है। इस लेवल के बाद ज़िंदगी बदल जाती है सर सबकी। मतलब आप एक अरबपति करोड़पति वाली जो लोग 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 जीते हैं ना, आप डायमंड लेवल पे वो लाइफ जीना शुरू कर दोगे। इतने ज़बरदस्त अचीवमेंट होगी, पैसा होगा, सब कुछ होगा। तो उन्नीस बीस इधर, नौ साठ इधर, नौ सौ साठ का मतलब हो गया नौ लाख साठ हज़ार रुपये पेयर का चेक, तीन लाख चालीस हज़ार रुपये बोनस का, और नौ लाख रुपए आपको मिलता है कार फंड। प्लस में यहाँ पर अगर आप देखेंगे हांगकांग मकाओ का trip four night five day का आपको मिलेगा। अब यहाँ तक आपने टेंथ लेवल तक यानी कि डायमंड लेवल तक पूरा प्लान देख लिया है। इसके बाद जो लेवल्स आएँगे सर, जैसे कि blue diamond, black diamond, royal diamond, crown diamond, ambassador, royal ambassador, crown ambassador and brand ambassador, ये टोटल 18 लेवल कंपनी ने जो अभी तक लॉन्च किए हैं। जैसे ही कोई व्यक्ति एटीन्थ लेवल तक पहुँचेंगे तो कंपनी अगले लेवल्स भी ओपन कर देगी। बट ये 18 लेवल तक जो प्लान अभी तक कंपनी का है, जो भी व्यक्ति इस लेवल तक पहुंचेंगे या आप इस लेवल तक पहुंचेंगे तो कम से कम 100 करोड़ रुपए तक की इनकम आप कर चुके होंगे। So this is called 100 crore opportunity. Thank you so much sir.